ओके स्टूडेंट्स, तो हम सब देखे थे इससे पहले जो Frank's Adventures in Toyland था, ये पढ़े थे हम सब। तो हम सब कहाँ तक पढ़े थे ना, you must be very careful. वो कहते हैं, मतलब वो जो ग्लूगम पेस्ट था, ग्लूगम पेस्ट कहते हैं कि तुमको बहुत केयरफुल रहना होगा। If they were to suspect you are not a toy there will be trouble for you. अगर ये जो जितने भी टॉयज है उसको पता चल गया कि तुम इंसान हो तो तुम्हारे लिए दिक्कत हो जाएगा। बट वाई इंक्वायर्ड फ्रैंक, तब वो कहता है कि तुमको तो पता ही है। Well think of how cruel children can be to their toys. Toys कितना क्रूएल होते हैं अपनी, चिल्ड्रन कितने क्रूएल होते हैं अपने टॉयज के बारे में। तब वो इसकी his voice trailed off, उसकी जो आवाज है कपते हैं। तब फ्रैंक को याद आता है वो अपनी बहन के कितने टॉयज के वुडन लेग्स को तोड़ दिए हैं। तो अब जो है आगे पढ़ते हैं। Presently they come in sight of a large building. अब धीरे धीरे जब वो चलते चलते दोनों जा रहे थे तो अब आके कहाँ पे पहुंचे, एक बड़ी सी बिल्डिंग के सामने आके खड़े हुए। पूरे that's it said Glucum Paste, and now I I would better take some refreshment before I begin my duties. चलो अब मैं थोड़ा रिफ्रेशमेंट ले लेता हूँ अपनी ड्यूटी शुरू करने से पहले, मतलब उसकी अब थोड़ी देर बाद उसकी ड्यूटी शुरू होगा तो कह रहे हैं मैं थोड़ा रेस्ट कर लेता हूँ। He sat down by the road. वो क्या करते हैं, रोड के जो रास्ता है उसके किनारे में वो बैठ जाते हैं। And began to stuff glue into his mouth, और अपने मुंह पे ग्लू लगाने लगते हैं, मतलब खाने के तौर पे, ठीक है, अपने मुंह पे ग्लू का पेस्ट है तो अपने मुंह पे ग्लू लगा रहे हैं। Frank sat down on a box close by, और फ्रैंक जो है एक बॉक्स के ऊपर बैठ जाते हैं जो उसके ठीक बगल में ही रहते हैं। But in a few seconds the lid flew up, लेकिन कुछ कुछ ही सेकेंड्स में उस बॉक्स की जो लीड था वो अचानक से धड़ाम से खुल जाते हैं। With a pop that threw Frank over backwards. With a pop मतलब एक आवाज करके धड़ाम से खुल जाते हैं, तो it creates Frank afraid. Frank डर जाते हैं और वो क्या होता है ना, ओवर बैकवर्ड्स, वो तुरंत गिर जाता है और बैकवर्ड्स की तरफ, पीछे की तरफ गिर जाते हैं। A figure with a shock of rough hair. A figure with a shock, shock का मतलब जैसे कि शॉक लगने से बाल खड़े हो जाते हैं, तुम सब एडवर्टाइज में देखे होंगे। तो एक ऐसा फिगर वहां से बाहर आया बॉक्स से, जो जिसके हेयर था कैसा ना, रफ, मतलब लंबे खड़े खड़े बाल थे। Two huge button like eyes, दो बटन लाइक आईज थे, जैसे बटन की तरह दो आंखें थे। एंड फियरी कम्प्लेक्शन, और एक डरावना कम्प्लेक्शन, मतलब चेहरा जो था अजीब तरह का था। Sprang out of the box, sprang out of the box, sprang का मतलब होता है अचानक से धड़ाम से खड़े हो जाना, ठीक है, मतलब धीरे धीरे आराम से नहीं, एकदम फटाक से खड़े हो जाना। आउट ऑफ द बॉक्स, जो बॉक्स से बाहर आ गए। Trembling with excitement and anger, और वो जो टॉय है यहाँ पे, वो जो स्ट्रेंज फिगर जो बॉक्स से बाहर आया वो एकदम कांप रहा है एक्साइटमेंट एंड एंगर में, गुस्से में। How dare you sit down on a gentleman, तुम वो क्या कहते हैं बाहर आके गुस्से में किसको अपना फ्रैंक को कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई to sit down on a gentleman, एक जेंटलमैन के ऊपर बैठने की हिम्मत कैसे हुई उसके बॉक्स के ऊपर। ही शाउटेड, वो जोर से चिल्लाए कहते हैं how dare, फिर उसकी बैटरी जो है डाउन हो जाते हैं। Here he suddenly collapsed and the lid closed on him. तो फिर से वो कहने जा, जा रहे थे how dare you to sit down on a gentleman, लेकिन वो पूरा बात कह नहीं पाए क्योंकि उसकी तबीयत खराब है, तो इसीलिए ना यहाँ पे है। तो वो how dare फिर से कह के फिर वो कोलाप्स्ड हो जाता है, मतलब एकदम चुप, ए, सुन पड़ जाते हैं। And the lid closed on him, और ढ-, उसके ऊपर जो है ढक्कन बंद हो जाता है। The box flew open again, अब वो बॉक्स जो है फिर से ओपन हो जाते हैं। The audacity of a mere six penny doll continued the Jack in the box. फिर से वो बॉक्स ओपन होता है और फिर कहते हैं the audacity. Audacity का मतलब होता है, यहाँ पे तुम देख सकते हो rude behaviour, useless behaviour of a six penny doll. Six penny के डॉल का मतलब होता है एकदम कम पैसे वाला पुतला, मतलब फ्रैंक को सोचता है कि कम पैसे वाला पुतला हो, तो उसकी जो र्यूड बिहेवियर, तुम हमारे ऊपर बैठ गए थे। Continued the Jack in the box, उस बॉक्स के अंदर जो है वो अंदर से वो चिल्लाने लग रहे हैं। Reappearing, continued the Jack in the box reappearing. Reappearing का मतलब जो, जो बॉक्स फिर से खुला था फिर बाहर आया था और फिर ये कह रहे थे the audacity of a mere six penny doll, मतलब एक र्यूड बिहेवियर, कम कीमत वाला डॉल के खराब behaviour. If I were not invalid, अगर मैं इनवैलिड नहीं होता, अगर इनवैलिड का मतलब if I, मैं खराब नहीं होता, I would frighten you into fits, मैं तुम्हें ना एकदम डरा देता तुम्हें पूरी तरह से, तुम्हारे अंतरात्मा तक डर जाता। I would, I would, I would, हाँ मैं तुमको डरा देता, तुमको डरा देता, तुमको डरा देता, मतलब मैं इतना डरावना हूँ कि तो अगर मेरे, मैं, मेरी सिस्टम खराब नहीं होते तो तुमको मैं पूरी तरह से डरा देता। He shrieked, he shrieked and then exhausted by his efforts. He shrieked, वो चिल्ला के कहते हैं, लेकिन फिर से वो एग्जॉस्टेड हो जाता है, मतलब थक जाता है बाय his efforts, अपने जो एफर्ट है, जो ये बात कहने से वो जिसके जितना तकलीफ हुआ उससे वो थक गए। ही लो, क्योंकि वो खराब है ना, तो उसकी त-, अभी सही सलामत वो सही ठीक से नहीं है, तो इसीलिए वो फिर से सुन पड़ जाते हैं। He lolled over the side of his box, वो फिर से, ए, मतलब एकदम सुन होके फिर से गिर पड़ते हैं अपने बॉक्स के किनारे। एंड शेकिंग फीबली, और पूरी तरह से कांपने लगते हैं। तब फ्रैंक कहता है I am extremely sorry, मैं बहुत दुखी हूँ। That sent, that sent the figure back into his box. और फ्रैंक जब ये कहते हैं I am extremely sorry, मैं बहुत दुखी हूँ कि मैं तुम्हारे ऊपर बैठ गया था, तो ये सुन के वो पुतला जो है वो अपनी बॉक्स के अंदर चले जाते हैं। उसके बाद देखो they now enter the building. अब, अब वो दोनों जो है मतलब फ्रैंक और ग्लूगम पेस्ट दोनों कहाँ पे एंटर करते हैं, एक बिल्डिंग में एंटर करते एंटर करते हैं। वेयर ऑन लो बेड्स, जहाँ पे, अ, मतलब लो बेड्स में, मतलब जो बेड्स थोड़ा, अ, नीचे की तरफ है, लो बेड्स है, मतलब ऊँचा हाई बेड नहीं है। लो बेड में क्या है, ले हंड्रेड्स ऑफ टॉयज, सौ सौ टॉयज जो है पड़े हुए हैं in various stages of mending, मतलब वेरियस स्टेजेस ऑफ मेंडिंग मतलब जिसकी रिपेयरिंग चल रहा है और कोई अच्छे, पूरी तरह से रिपेयर हो चुका है, किसी का आधा रिपेयर हुआ है, इस तरह की। Gluggampest stopped at the beside at the beside of a kite which had large rent. Rent का मतलब जो दो धागा नहीं होता है, उस धागा को एक काइट के बगल में खड़े होते हैं और जिसके एक लंबे धागा होता है in it. A card hung above with the words, उसके पास एक कार्ड टांगे रहते हैं, उसके टांग के रखते हैं कार्ड। कौन ग्लूगम पेस्ट रखा है, ग्लूगम पेस्ट डॉक्टर है यहाँ पे। A paste plaster every morning, तुम्हें क्या करना है, एक पेस्ट करना है, plaster every morning after breakfast, breakfast के बाद तुम्हें पेस्ट लगाना है, मतलब ग्लू लगाना है। And three drops of gum at bed time, और तीन ड्रॉप गाम लगाना है अपने इंजरी पे, बेड टाइम पे, सोने के टाइम पे। You better take your drops now, अब तुम्हारे टाइम हो गया, तुम अपने ड्रॉप्स ले लो अभी। Said Gluggampest bending down his head, अपने जो सर नीचे करके वो ग्लूगम पेस्ट कह रहे थे। उसके सर के ऊपर वो पे ग्लू है ना, तो इसीलिए उसका धागा टूट गया होगा, तो इसीलिए उस धागे को जोड़ने के लिए ग्लूगम पेस्ट ने क्या किया, अपना सर झुकाया और उसके सर के ऊपर से वो जो ब्रास था वो लेगा। ये देखो, ये आप पिक्चर में भी दिख रहे हैं। The kite took the brass, kite ने क्या किया, उस ब्रास को ले लिए। Out of the surgeon head, surgeon की जो हेड था, सर था, उसके ऊपर से वो ब्रास को लिए। And drop three drops, and he drop brass को लेके तीन ड्रॉप अपने ऊंट पे लगा लिए, अपने जो ऊंट था उसमें लगा लिए। रिप्लेसिंग the brass, फिर से ब्रास को ग्लूगाम पेस्ट के सर के ऊपर रख दिए। Frank followed the surgeon fearfully, अब फ्रैंक जो है सर्जन को डर के मारे फॉलो कर रहे हैं कि भाई क्या हो रहा है यहाँ पे, सब अजीब चीजें हो रहे हैं। बोल रहे it's very odd said Gluggampest, Gluggampest कह रही है बहुत ही ऑड चीज है। As they were entering the next ward, जैसे ही वो दूसरे वार्ड में गए, वार्ड किसको कहते हैं, मतलब हॉस्पिटल में एक वार्ड, सेकंड, फर्स्ट, मतलब तरह तरह के वार्ड होते हैं, उसी तरह से मतलब अलग अलग पेशेंट के लिए अलग अलग वार्ड होते हैं। तो इसी तरह से यहाँ पे भी बहुत सारी चीज है। तो जब वो दूसरे नेक्स्ट वार्ड में एंटर करते हैं तब कहते हैं it's very odd how many wooden dolls have come here lately that have lost legs. बोले ये अजीब है कि यहाँ पे बहुत सारे जो लकड़ी के बने हुए डॉल्स आए हैं जिसके पैर किसी ने बहुत ही रिसेंटली ना किसी ने उसके पैर तोड़े हैं, बहुत सारे ऐसे बहुत सारे खिलौने आए हैं। Gluggampest opened the door and there lay the whole regiment of his sister's dolls. जैसे ही ग्लूगम पेस्ट दरवाजा ओपन करते हैं तब क्या देखते हैं, there was there lay the whole regiment. Whole regiment का मतलब ये सब, ये सब जो खिलौना दिख रहा है यहाँ पे, ये सब खिलौना, ठीक है। इसके पैर टूटा फूटा हुआ है, देख नहीं रहा है, पैर तोड़ दिया है। तो ये जो वुडन, वुडन डॉल है, इसके जो पैर है ये टूटा हुआ है। रेजिमेंट का मतलब क्या, बहुत सारे ग्रुप ऑफ, ठीक है, इसके एक, एक दो नहीं, ऐसे काफी सारे। तो वहां पे क्या पड़े हुए थे, बहुत सारे ऐसे, अ, Whole regiment of his sister's doll अपनी बहन के जो जितने भी पुतले थे, जितने भी डॉल्स थे, वो उसको दिख गया। ग्लूगम पेस्ट जैसे ही दरवाज़ा ओपन किए there lay the whole regiment of his sister's doll वहाँ पे क्या पड़े हुए थे सब? सब लाइन लगा के पड़े हुए थे। कौन सा? ना उसकी सिस्टर्स के doll Frank turn to flee अब फ्रैंक तो समझ गया कि ये मेरी बहन की डॉल्स है जिसका पैर मैंने तोड़ा था। तो टर्न टू फ्ली वो तुरंत मुड़ जाता है भागने के लिए। फ्ली का मतलब फ्ली मतलब रन अवे ठीक है, दौड़ने के लिए। But it was too late लेकिन ये बहुत देर हो गया था। He was recognised उसको पहचान लिया गया। He was recognised मतलब किसी को पहचान लेना। रिकॉग्नाइज करना मतलब आइडेंटिफाई कर लेना, पहचान लेना। तो यहाँ पे जो टूटे फूटे डॉल्स है, मान के चलो तुम किसी को थप्पड़ मारे, मारोगे तो वो तुम्हें पहचान नहीं लेंगे। तुम एक अगर जानवर कोई होगा, एक कुत्ते को पत्थर मारोगे तो कुत्ता तुमको अगली बार देखेंगे तो काटेंगे नहीं, तुमको तो पहचान ही लेगा कि हाँ यही है जो मुझे पत्थर मारा था। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, वो डॉल भी, सारे डॉल्स जो है उसको पहचान लेते हैं। And the dolls began scrambling after him. Scrambling का मतलब होता है किसी तरह से कष्ट करके हाथ पैर के बल से वो उसकी तरफ़ आगे बढ़ने लगे उसको मारने के लिए। Frank bolted as fast as his legs could carry him. Bolted का मतलब ran away. Frank ran away as fast as his legs, जितना जल्दी वो दौड़ उसके पैर भाग सकते थे, could carry him till he reached a ravine. Ravine का मतलब होता है एक डीप, एक गहरी जगह, गहरी खाई की तरह, ठीक है। ये जो जगह दिख रहा है ये गहरी खाई है एक, तो इस खाई में, खाई तक वो पहुँच जाते हैं, जिसके चारों ओर ऊँचा जगह होता है, नीचे खाई होता है थोड़ा, तो उस खाई में पहुँच जाते हैं। He could see little chance of escape, लेकिन एस्केप ना हो, लेकिन अब एक खाई में गिर गया तो अब ये तो यहाँ से तो भाग नहीं सकते हैं वो, अब चारों ओर से उसको घेर लेगा। लेकिन तभी उसको नजर आता है, all at once his eye caught sight of a stout creeper. Stout का मतलब होता है जो बहुत ही मजबूत हो, ठीक है। क्रीपर का क्या है, क्रीपर देखो यहाँ पे जो है ये फ्रैंक है जो चढ़ नहीं रहा है, जिसको पकड़ के एक डाली, मतलब ये डाली नहीं है, ये क्रीपर है, एक पौधा होता है जो ऊपर से लेके बहुत पेड़ पौधे तुम सब अपने घर के दीवार में या फिर किसी पेड़ के ऊपर भी ऐसे देखे होंगे जो बहुत मजबूत होते हैं। तो अचानक से फ्रैंक को नजर आया कि इस जो खाई के नीचे तक एक क्रीपर आया है, और जो कहाँ तक गया है, स्टाउट क्रीपर। स्टाउट क्रीपर मतलब बहुत मजबूत क्रीपर। क्रीपर का एक, एक टाइप का पौधा होता है। That climbed up the cliff, जो क्लिफ के ऊपर तक गया है, मतलब एकदम चोटी तक, मतलब इस खाई से मैं ऊपर चढ़ सकता हूँ इसको पकड़ के। He scram scrambled up the trailing stem. Trailing stem मतलब ये जो नीचे नीचे आया हुआ स्टीम है, ऊपर से नीचे स्टीम आया है, इस स्टीम को पकड़ के स्क्रैम्बल्ड अप मतलब वो किसी तरह से घसीटते हुए ऊपर की तरफ जाने लगे। And after a sharp struggle, sharp struggle मतलब आफ्टर हार्ड स्ट्रगल, बहुत ज्यादा स्ट्रगल करने के बाद रीच्ड द टॉप. वो क्या कहते हैं, इस जो इसमें टॉप में पहुँच जाते हैं, ऊँचे जो ऊँचा जगह है ना उसके टॉप में पहुँच जाते हैं, ऊँचा एकदम चोटी में। Glucum Paste climbed up after him, Glucum Paste भी उसके पीछे पीछे चल रहे थे। ये देखो पिक्चर में दिख रहा है, ग्लूगम पेस्ट भी चल रहे हैं।
Don't be afraid Glugampest said Glugampest Glugampest कह रहे हैं, अरे डरो मत डरो मत। I just wanted to say good bye मैं तो सिर्फ़ गुड बाय कहना चाहता हूँ तुमको। But what a cruel boy you must be to break up dolls like that but you are really a cruel boy तुम कितना क्रूएल बॉय हो, कितना निर्दय बच्चा हो कि to break up dolls like that के ये पुतले को इस तरह से भी कोई तोड़ते हैं? हाँ ऐसे तोड़े हो तुम, हाथ पैर देखो एकदम सारे हाथ पैर को एकदम तोड़ दिए हैं। तो तुम कितना क्रूएल हो कि अपने डॉल्स को मतलब डॉल्स को कोई ऐसे तोड़ते हैं, तुम कितना क्रूएल बच्चा हो। Frank promised Glugampest that he would never be so wicked again अब फ्रैंक जो है, वो अपने उस दोस्त मतलब ग्लूगाम पेस्ट को प्रॉमिस करते हैं कि वो अब कभी भी इतने बदमाश नहीं होंगे। विकेट का मतलब होता है बदमाश, ठीक है? नॉटी नॉटी नहीं होगा यहाँ पे विकेट का मतलब बदमाश जिसको कहते हैं, ठीक है? तो Frank promised Glugampest that he would never be so wicked again never be so bad again अब इतना बुरा, इतना खराब हरकत वो कभी नहीं करेगा और वो अब अच्छा बन जाएगा अच्छा बच्चा बन जाएगा। तो ये कहाँ से लिया गया देखो adapted from No Way to the North Pole actual story क्या है? No Way to the North Pole ठीक है तो तुमको पहले ही पता चल चुका है। तो ये तुमको स्टोरी बहुत अच्छा लगा होगा, मुझे आशा है कि तुम्हें अच्छा लगा होगा। अगर if you if you like the story then please like the video and at the same time if you have not already subscribe please subscribe and you can share it also. Thank you. Have a nice day.